नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा सोयाबीन खाने के अद्भुत फायदे के बारे में। मित्रों, सोयाबीन में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सोयाबीन में बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है तथा हमें कई रोगों से बचाता है। और एक बात और मित्रों, आपको सोयाबीन आसानी से हर किराना की दुकान पर मिल जाएगा। दोस्तों, सोयाबीन का प्रयोग आप किस प्रकार से कर सकते हैं अपनी सेहत बनाने के लिए और कौन से रोगों से छुटकारा पा सकते हैं, मैं आपको पूरी जानकारी देता हूं दोस्तों इस वीडियो में। आपसे अनुरोध है इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। दोस्तों, सोयाबीन हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। यदि दोस्तों आप अपनी सेहत बनाना चाहते हैं, मोटे ताज़े होना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको कम से कम 50 ग्राम सोयाबीन रात के समय एक लोटा पानी में भिगो देना है। ठीक है दोस्तों, और भिगोने के बाद आपको सुबह उठना है और फ्रेश होने के बाद आपको सोयाबीन भीगे हुए खाने हैं कम से कम एक महीना तक। आप देखेंगे दोस्तों, जो आपके शरीर में कमजोरी होगी, जो आपका शरीर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया है, आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं, तो दोस्तों आप देखेंगे कि एक महीना के प्रयोग से आपका सेहत अच्छा हो जाएगा और आप फिट हो जाएंगे, आप मोटे ताज़े हो जाएंगे। दोस्तों, सोयाबीन बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। आप चाहें तो दोस्तों किसी और से भी इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, किंतु दोस्तों जो भी मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ बढ़िया जानकारी दे रहा हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आपको सुनकर हैरानी होगी कि सोयाबीन हमें रोगों से भी बचाता है। तो दोस्तों आपको बताते हैं वह कौन से रोग हैं जिनसे बचाता है। दोस्तों, सोयाबीन में फास्फोरस पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है और इसके होने के कारण मस्तिष्क तथा ज्ञान तंतुओं की व्याधियाँ, हिस्टीरिया रोग, सूखा रोग, मिर्गी रोग, स्मरण शक्ति तथा फेफड़ों की कमजोरी में बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। जी हाँ दोस्तों, यदि किसी के फेफड़े बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं और दोस्तों उसकी स्मरण शक्ति बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और उसके सर में दर्द बना रहता है, उसको चक्कर टाइप आता है, तो दोस्तों वह व्यक्ति रोज़ प्रतिदिन सोयाबीन भिगो करके सुबह सुबह खाए तो दोस्तों आप देखेंगे कि मात्र एक महीने के प्रयोग से उसकी सेहत अच्छी हो जाएगी और रोगों से छुटकारा पा जाएगा। दोस्तों आप चाहें तो आप सुबह भी इसको भिगो सकते हैं, जैसे कि कईयों के पास समय नहीं होता है और रात में कई बार हम भूल जाते हैं, सोयाबीन नहीं भिगो पाते, तो दोस्तों आप जो है जब आप सुबह सोयाबीन भिगोएँगे तो कम से कम एक घंटा पहले सोयाबीन भिगो दें ताकि सोयाबीन अच्छे से फूल जाए और फूलने के बाद फिर इसका पानी निचोड़ करके इसको चबा चबा करके खाइएगा दोस्तों। आपको सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलेगा जो मैंने आपको बताया है। दोस्तों, आपके फेफड़े मजबूत हो जाएंगे, आपके शरीर में बल की वृद्धि होगी दोस्तों, और आपकी मर्दाना कमजोरी दूर होगी। तो दोस्तों, यदि आपको यह जानकारी पसंद आए, इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी जरूर दबाएं ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। मित्रों, हम अपने चैनल के माध्यम से इसी प्रकार की सेहत से जुड़ी जानकारी देते रहते हैं तथा आपको कई दिव्य जड़ी बूटियों की जानकारी देते रहते हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तम होती है। दोस्तों, हमने ये विचार किया है कि अगली बार से हम आपके द्वारा डिसाइड किए हुए वीडियो बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके मन में कोई टॉपिक चल रहा हो, जिस भी विषय पर वीडियो बनाना हो, तो दोस्तों आप हमें हमें उस चीज़ को बताएं जो भी आप हमें देना चाहते हैं वीडियो बनाने के लिए। हम आपके विचारों को अपने वीडियो के माध्यम से उजागर करेंगे। और दोस्तों, आपकी राय हो, जो भी आपका कमेंट हो, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।